रायसेन में प्रशासन के आदेश को किसान नहीं मान रहे हैं। कलेक्टर की अपील के बाद भी गेहूँ की फसल काटने के बाद उसकी नरवाई में आग का मामला लगातार सामने आ रहा है, जबकि नरवाई में आग लगाना पूरी तरह से प्रतिबंध है।
गेहूँ की फसल कटने के बाद नरवाई में आग लगाने पर पूरी तरह से प्रतिबंध है। रायसेन की अगर बात करते हैं तो रायसेन में भी जिला प्रशासन द्वारा नरवाई में आग लगाने के बाद किसानों के ऊपर मामला दर्ज करने के लिए आदेश जारी हुए हैं। बावजूद इसके आप देख सकते हैं, हम इस समय सांची रोड स्थित एक खेत पर मौजूद हैं। आपकी जहाँ तक भी नजर जाएगी आपको खेत में नरवाई में आग लगी मिलेगी, क्योंकि जिला प्रशासन की अपील और जिला प्रशासन के आदेश यहाँ पर किसान उनकी धज्जियाँ उड़ाते नजर आ रहे हैं। किसानों को केवल नरवाई में आग लगाने से मतलब है, ना कि उनको इस बात से कोई फर्क पड़ता है कि हमको जो पिला-, जिला प्रशासन है इसके आदेश का पालन करना चाहिए। आपको बता दें कि चूंकि चाहे नेशनल हाईवे के पास निकलने वाले राहगीर हों, वो भी इसमें परेशान नजर आते हैं इसके धुएं से। तो वहीं आसपास जहां खेत में आग लगाई जाती है नरवाई में, वहां के रहवासी जो आसपास के क्षेत्र हैं के रहवासी हैं वो भी बहुत ज़्यादा परेशान हो सक होते हैं। लेकिन बावजूद इसके किसानों को फर्क नहीं पड़ता है और आप वो केवल फसल काटने के बाद गेहूं की नरवाई में आग लगा देते हैं। आप देख सकते हैं ये एक ऐसा नज़ारा है, आपकी जहां भी नज़र जाएगी आप देख सकते हैं इस छोटे से खेत के बाद आपकी जहां भी नज़र जाएगी आप देखिए यहाँ पर नरवाई में केवल आग लगी आपको दिखाई देगी। पूरे खेत यहाँ पर काले नज़र आ रहे हैं। जहाँ तक भी नज़र जाएगी आपको सिर्फ नरवाई के बाद आग लगने के बाद पूरे खेत काले नजर आएंगे। इससे ये साफ जाहिर होता है, पता चलता है कि किसान जिला प्रशासन जो बार-बार अपील कर रहा है उसको लेकर बिल्कुल भी गंभीर नहीं है। वहीं इस नरवाई की आग से हजारों की संख्या में यहाँ पर जीव जंतु मारे जाते हैं खेतों में, तो उसके बाद भी जंगल की तरफ इसलिए आग लग जाती है, बढ़ जाती है, जिससे कि जंगली पेड़ों को भी नुकसान होता है, वो भी जल जाते हैं, तो जंगली जीव जंतु भी यहाँ पर मारे जाते हैं। उसके बाद भी अगर किसान इस बात को समझने को तैयार नहीं है कि हमको किस नरवाई में आग नहीं लगाना है, उसके बावजूद भी किसान यहाँ पर नरवाई में आग लगाते जा रहे हैं। वहीं अगर बात करते हैं तो जिला प्रशासन को लगता है कि एक दो किसानों पर एफआईआर दर्ज करना पड़ेगी, उसके बाद शायद किसान इस बात को समझेंगे कि हमें नरवाई में आग नहीं लगाना है। Ajay Gohil, India news, Raisen.
और इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। मुझे आने विवेक को दीजिए इजाजत। नमस्कार।